आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Engineer's Coach में। अगर आप घर बनवाने का प्लान कर रहे हो और ये जानना चाहते हो कि घर बनवाने में कितना material लग जाएगा, उसका कॉस्ट कितना पड़ेगा, लेबर कॉस्ट कितना पड़ेगा, ये सारी जानकारी आपको हम देने वाले हैं इस वीडियो में। घर चाहे 700 स्क्वायर फीट बनवाना हो, 800, 900, 1000 स्क्वायर फीट, कितना भी स्क्वायर फीट घर हो, लेकिन अगर आप इस तरीके से जो अभी हम मेथड बताने वाले हैं उस तरीके से अगर आप कैलकुलेशन करते हो तो आप एक टेंटेटिव कॉस्ट निकाल सकते हो कि कितना लाख रुपए खर्च आ जाएगा एक घर को बनवाने में, जिसे आप प्लानिंग कर सकते हो कि आपको घर बनवाना कब स्टार्ट करना है और कितने अमाउंट की ज़रूरत होगी। इस वीडियो में आप जानेंगे कि फाउंडेशन से लेके फुल फिनिशिंग तक घर बनवाने में कितना खर्च आता है। इसमें हम थंब रूल से निकालेंगे कि कितना सीमेंट लगेगा, sand, aggregate, steel, brick, tiles, paint, electrical plumbing work और लेबर रेट। स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। सबसे पहले हम बात करेंगे इसमें सीमेंट की। कि सीमेंट हमारा, यहाँ पे हम एग्जांपल पहले लेंगे 1000 स्क्वायर फीट का मान लो, हम सारा बताएंगे कितने भी स्क्वायर फीट का आपको कंस्ट्रक्शन कराना हो, 700, 800, 900, 1000 स्क्वायर फीट कितना भी कराना हो उसका कैलकुलेशन कैसे करते हैं। लेकिन यहाँ पे अभी हम एग्जांपल लेके चल रहे हैं 1000 स्क्वायर फीट का। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे कि मान लो हमें 1000 स्क्वायर फीट का घर का कंस्ट्रक्शन कराना है। अब हमें पहले निकालना है सीमेंट की क्वांटिटी, एक थंब रूल से एक टेंटेटिव कितना बैग सीमेंट हमें लग जाएगा। तो कितना भी स्क्वायर फीट का आपका एरिया हो, आप उसको गुणा कर दोगे, मल्टीप्लाई कर दोगे किससे, 0.5, यानी हमारा 1000 स्क्वायर फीट का हमारा कंस्ट्रक्शन कराना है हाउस का, तो गुणा कर देंगे 0.5, यानी हमारा आ जाएगा 500 बैग्स हमारे सीमेंट के लग जाएंगे। अब ये जो हमने कैलकुलेशन किया 500 बैग, इसमें हमने बताया एक टेंटेटिव, एक थंब रूल के हिसाब से, मींस यहाँ पे आपका 450 बैग भी लग सकता है, 500 बैग भी लग सकता है या 550 बैग भी लग सकता है, लेकिन एक एवरेज कितना लग जाएगा, क्योंकि कंस्ट्रक्शन में एक्यूरेट कैलकुलेशन नहीं हो पाती। जैसे अगर 500 बैग का कैलकुलेशन के हिसाब से आ रहा है तो बिल्कुल ये ज़रूरी नहीं है कि 500 बैग ही लगेगा, 505 बैग भी लग सकता है, 510 बैग भी लग सकता है, तो ये चीज़ होती है। तो एक टेंटेटिव हमारा 500 बैग के आसपास आ जाएगा। और एक जो सीमेंट की आपकी कॉस्ट पड़ेगी, अच्छे सीमेंट की, आपको मिल जाएगी 400 रुपये से लेके 450 रुपये तक। तो हम इसमें ज़्यादा का लेके चलेंगे क्योंकि हमें यहाँ एक एस्टिमेट चाहिए, एक बजट चाहिए, और वो हम ज़्यादा का लेके चलेंगे कि हम जब भी कंस्ट्रक्शन कराएं तो काम रुके ना। अब यहाँ पे 500 हमारी 500 बैग्स चाहिए सीमेंट के, जो कि हमें मिल जाएगा मार्केट में 450 रुपये के आसपास पर बैग। और सीमेंट कभी भी ख़रीदना तो सीमेंट का मैन्युफैक्चर डेट देखना कि सीमेंट कब बनी है। सीमेंट के बैग पे देखोगे पीछे लिखा रहता है बेस्ट बिफोर 3 मंथ, यानी सीमेंट जितनी फ्रेश होती है, जैसे सीमेंट का मैन्युफैक्चर डेट है और उसके एक महीने पुरानी सीमेंट है तो ठीक है, बेस्ट है, वो ले सकते हो। लेकिन ज़्यादा जैसे जैसे सीमेंट पुरानी होती जाती है उसकी स्ट्रेंथ कम होती जाती है। ये जो भी material है, ठीक है, जो सबसे मेन material इसमें है वो है सीमेंट, यही आपके स्ट्रक्चर को स्ट्रेंथ देगी। तो इस ये ख़रीदने से पहले बहुत ही आप ध्यान रखना। इस पर हमने एक डिटेल वीडियो बनाया है कि सीमेंट ख़रीदने से पहले क्या-क्या चीज़ें चेक करते हैं, उसकी क्वालिटी कैसे टेस्ट करते हैं, सारी चीज़ें हमने बता के रखा है।
तो चलो अब देखते हैं सैंड। यहाँ सैंड की बात करें तो हम इसमें रेड सैंड यूज़ करेंगे। तो इसमें हम हमें सैंड की जो क्वांटिटी निकालना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, जैसे हमारा हज़ार स्क्वायर फीट का कंस्ट्रक्शन है तो हम क्या करेंगे, हज़ार गुणे दो कर देंगे। हज़ार गुणे दो हज़ार गुणे दो करेंगे तो हमारा ये आ जाएगा दो हज़ार क्यूबिक फीट। दो हज़ार क्यूबिक फीट के आसपास हमारी सैंड लग जाएगी। ये आपकी अट्ठारह सौ क्यूबिक फीट, दो हज़ार क्यूबिक फीट ऐसे ही लगेगी। तो हम यहाँ पे ज़्यादा लेके चलेंगे तो दो हज़ार क्यूबिक फीट मान लेते हैं। फिर हम ये मान लेते हैं कि जो हमारा रेट है वो साठ रुपये के आसपास हमें साठ साठ रुपये पर क्यूबिक फीट के आसपास का रेट में हमें ये सैंड मिल जाएगी। ये चीज़ हो गया। एग्रीगेट की अब बात करें तो एग्रीगेट यहाँ पे हमारा लग जाएगा 1.2 पर स्क्वायर फीट के हिसाब से। तो जैसे मान लेते हैं कि हज़ार स्क्वायर फीट का कंस्ट्रक्शन है और हमारा एग्रीगेट मतलब गिट्टी होती है, तो हम क्या करेंगे, हज़ार गुणे वन पॉइंट टू करेंगे तो हमारा क्यूबिक फीट में एग्रीगेट आ जाएगा, यानी बारह सौ क्यूबिक फीट हमें एग्रीगेट चाहिए होगी। ये एग्रीगेट आपको अराउंड मिल जाएगी पचास रुपये पर क्यूबिक फीट के आसपास। अब बात करें स्टील की, स्टील का हमें कैलकुलेशन करना है तो पूरे बिल्डिंग में हमारी, ठीक है, एक फ्लोर बनाने में हज़ार स्क्वायर फीट का कंस्ट्रक्शन है तो हम क्या करेंगे, हज़ार गुणे चार कर देंगे, तो यानी चार हज़ार के जी की स्टील हमें इसमें चाहिए होगी। और जो स्टील का रेट है वो हमें कितना मिल जाएगा, अब पचास रुपये से लेके सत्तर रुपये के बीच में हमें एक अच्छी स्टील मिल जाएगी। हम यहाँ मान लेते हैं साठ रुपये रेट है इसका, स्टील का, साठ रुपये पर के जी के हिसाब से। अब बात करते हैं ब्रिक की, तो हमारा एक हज़ार स्क्वायर फीट का कंस्ट्रक्शन है तो हम क्या करेंगे, हज़ार गुणे छब्बीस कर देंगे तो यहाँ हमारी आ जाएगी क्वांटिटी छब्बीस हज़ार नंबर ऑफ़ Bricks लग जाएंगी, छब्बीस हज़ार ब्रिक लग जाएंगी। अब एक ब्रिक हमारी सात रुपये की भी मिल सकती है, आठ रुपये, नौ रुपये, दस रुपये, ठीक है, वो क्वालिटी के ऊपर है, आप कौन सी क्वालिटी को सिलेक्ट कर रहे हो। हम यहाँ लेंगे कि हम जो ब्रिक है सबसे बढ़िया वाली इस्तेमाल करेंगे तो हमें दस रुपये पर पीस के हिसाब से पड़ेगी। अब टाइल्स की अगर हम बात करें तो टाइल्स का एक हम टेंटेटिव कॉस्ट निकालें तो वो हमें पड़ जाएगा अस्सी रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से। इसमें सारी चीज़ें इंक्लूड है, मटेरियल है, लेबर है, सीमेंट है, सैंड है, सारी चीज़ें इंक्लूड है इसमें। तो हमें एक हज़ार स्क्वायर फीट में एक हज़ार स्क्वायर फीट का हमारा कंस्ट्रक्शन एरिया है तो उसमें मान लेते हैं अस्सी रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से हमारा ये जो कॉस्ट है वो आएगा। तो इसमें हम क्या करेंगे, अस्सी गुणे एक हज़ार कर देंगे तो हमारा जो कॉस्ट निकल के आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, अस्सी हज़ार रुपये हमारा टाइल्स में चला जाएगा। पेंट की बात करें तो पेंट में हमारा पचास रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से हमारा जाएगा, जिसमें जैसे मान लेते हैं एक हज़ार का कंस्ट्रक्शन है तो हम गुणा करेंगे एक हज़ार गुणे पचास कर देंगे। अब इस पचास रुपये में सारी चीज़ें इंक्लूड है, पुट्टी है, पेंट है, प्राइमर है, सारी चीज़ें इंक्लूड हैं। तो ये हमारा जो कॉस्ट आ जाएगा वो पचास हज़ार रुपये के आसपास। पूरा पेंटिंग इसमें पुट्टी है, प्राइमर है, पेंट है, लेबर कॉस्ट, सारी चीज़ें इंक्लूड हैं। तो हमारे जितना भी एरिया हो हम उसको पचास से गुणा कर देंगे तो हमारा एक टेंटेटिव कॉस्ट निकल के आ जाएगा।
अब बात करें इसमें इलेक्ट्रिकल और प्लम्बिंग की। अब ये जो हमारा पर स्क्वायर फीट के हिसाब से जो हमारा कॉस्ट आने वाला है वो ढाई सौ रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से कॉस्ट आने वाला है। इसमें सारी चीज़ें इंक्लूड होंगी, जैसे इलेक्ट्रिकल में आपकी वायरिंग हो गई, स्विचेस हो गए, बोर्ड हो गए, प्लम्बिंग में क्या हो गया आपका वाटर सप्लाई, ड्रेनेज सप्लाई हो गए, फिटिंग्स हो गए, टैप्स हो गए। तो ये मान के चलते हैं आप एक एवरेज क्वालिटी का भी लगा रहे हो तो वो ढाई सौ रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से आपकी कॉस्ट आ जाएगी। तो हमारा कंस्ट्रक्शन एरिया कितना था, एक हज़ार, और यहाँ प्लम्बिंग का जो पर स्क्वायर फीट के हिसाब से जो कॉस्ट आएगा वो ढाई सौ, यानी ढाई सौ गुणे एक हज़ार, तो ये कितना आ जाएगा, ढाई लाख रुपए इसमें लग जाएगा इलेक्ट्रिकल और प्लम्बिंग में। अब लेबर रेट की बात करें तो लेबर रेट आपका एक सौ अस्सी से लेके दो सौ बीस रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से इसमें लेबर कॉस्ट जो है मार्केट में वो चल रहा है। तो हम मान के चलते हैं कि दो सौ रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से अगर हम लेबर को पूरा कॉन्ट्रैक्ट दे देते हैं कि पूरा उसमें काम करना है, लेबर को पूरा स्ट्रक्चर का काम जो है, स्ट्रक्चर के काम में क्या आ गया, जो भी कॉन्क्रीट का काम हुआ, फाउंडेशन का काम हुआ, ब्रिक वर्क हुआ, प्लास्टर हुआ, ये सारी चीज़ें लेके सारा जो कॉस्ट आएगा वो दो सौ रुपये पर स्क्वायर फीट। तो हमारा हज़ार स्क्वायर फीट का कंस्ट्रक्शन है, हज़ार गुणे दो सौ, तो ये हमारा हो गया अराउंड दो लाख रुपए। अब इसमें ये सारी कॉस्ट निकाल लेते हैं। इसमें सीमेंट की जैसे पाँच सौ बैग हम सीमेंट लिए थे, रेट कितना था चार सौ पचास के हिसाब से, तो इसकी कॉस्ट आ जाएगी दो लाख पच्चीस हज़ार। सैंड की अगर बात करें, दो हज़ार क्यूबिक फीट हम सैंड मंगा रहे हैं साठ रुपये पर क्यूबिक फीट के हिसाब से, तो ये हमारा आ जाएगा यहाँ पे एक लाख बीस हज़ार सैंड का हो जाएगा। अब गिट्टी की बात करें, एग्रीगेट की बात करें, तो एग्रीगेट हमारा कितना आ रहा है, बारह सौ क्यूबिक फीट हमें चाहिए, वो भी पचास रुपये पर क्यूबिक फीट के हिसाब से, तो इसकी कॉस्ट हमारी आ जाएगी अराउंड साठ हज़ार के आसपास आ जाएगी। अब स्टील की बात करें तो स्टील हमें चार हज़ार के चार हज़ार किलो चाहिए। स्टील हम ले रहे हैं कितना, साठ रुपये पर के जी के हिसाब से, दो लाख चालीस हज़ार। ब्रिक की बात करें तो हम दस रुपये के हिसाब से ले रहे हैं पर ब्रिक के हिसाब से, तो ये भी हमारी पड़ जाएगी दो लाख साठ हज़ार रुपये। अब ये सारी चीज़ें अगर हम टोटल कर दें, इसको हम टोटल करेंगे तो ये हमारा अराउंड आ जाएगा सिक्सटीन लाख। अब ये सारी चीज़ें यहाँ पे जो मेन मटेरियल था, जो मेन वर्क था, वो सारी चीज़ें हम हमने इसमें इंक्लूड कर दी हैं। अब ये सारी चीज़ों के बाद जैसे कुछ मिसलेनियस चीज़ें होंगी वो भी ऐड होंगी, जैसे कि आपका मेन गेट हो गया, रेलिंग हो गया। आप रेलिंग कौन सी लगवाओगे, एस एस की लगवाओगे, ग्लास की लगवाओगे, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो तो मान के चलते हैं उन सारी चीज़ों का अराउंड दो लाख रुपए के आसपास खर्च आ जाएगा। यानी हमारा टोटल हज़ार स्क्वायर फीट का कंस्ट्रक्शन है तो कितना आ जा रहा है, एटीन लाख रुपए हमारे लग जाएंगे एक अच्छे क्वालिटी का घर बनाने के लिए। तो हज़ार स्क्वायर फीट का अगर हमें कंस्ट्रक्शन कराना है फुल फिनिशिंग तक, फाउंडेशन से लेकर फुल फिनिशिंग तक, तो अराउंड हमारा एटीन लाख रुपए का खर्च आने वाला है। तो आपको कितने स्क्वायर फीट का कंस्ट्रक्शन कराना है वो आप कमेंट बॉक्स में लिखोगे, हम तुरंत रिप्लाई उसका देंगे कि उसमें कितने लाख रुपए लग जाएंगे आपको उस घर का कंस्ट्रक्शन कराने के लिए। तो इसमें सारी डिटेल हमने दे दी है आपको, cement, sand, aggregate, steel, brick. ये वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल होगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दें, कोई क्वेश्चन होगा तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और भी ऐसी वीडियोज़ के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू.